शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें सबका मालिक ए शिमार्ट कीजिए और बेले का उल्हारी में फिरे न भूलेख में आप चाल मालिक है तोब व्रफ खूले उज़ वियां उना सब्सक्राइब के लिए अका और बेलेगन झाल झाल मेरी माक्षी तुम्हारे मार्स बहुत कम है हम तुम्हें इस कालेज में एड्मिशन नहीं दे सकते मैं बड़ी उमीद लेकर आई हूँ सर मेरी करीयर का सवाल है क्लीज सर ट्राइटू अनिस्टेंड मैं इस मामले में तुम्हारी कोई मदब नहीं कर सकता हूँ हमारे कालेज के भी कुछ काहदे कानुन है कमेटी है हमें उसको जवाब देना होदा है स्वारी मैं तुम्हारी कोई मदद नहीं कर सकता तुम्हारा एडमिशन होना बहुत मुश्किल है थैंक्यू सर्थ अरे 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 क्या हुआ नहीं हुआ ना तुम्हारा एडमिशन मुझे मालूम था कि तुम्हारा एडमिशन नहीं होगा हां, प्रिंस्पल साब भी यही कह रहे थे, कि मेरे पेसंटीज बहुत ही कम है और मुझे अड्मिशन नहीं मिल सकता मिल सकता है तुम्हें अड्मिशन, वो अड्मिशन मैं करवा सकता हूँ करवा सकते हैं मैं कोई ने कोई रास्ता तो जरूर निकाल लूँगा ठीक है, शाम को अड्मिशन हो जाएगा आओ माला, मैं तो तुम्हारा इंदार कर रहा था बोलो, क्या लो ये ठंडा, या कुछ चाय होगर है नो थैंक्स मेरी काम का क्या हुआ माला ये समझ लो कि तुम्हारा काम तो हो ही गया अब रही बात इस संकी प्रिंस्पल की अरे मेरी उडान तो इससे भी उची है हरे कुछी दिनों मैं इसका ट्रांसपर तो करवा ही दूँगा ये बताओ तुम्हारे इस काम के बदले तुम मुझे क्या दे सकती हूँ तुम्हें क्या दे सकती हूँ देखो माला सस तो ये है ये दुनिया स्वार के आधार पर चलती है यहां का हर आदमी मतलब ही है बिना मतलब के कोई किसी के काम नहीं आता समझ गई ना मैं कुछ समझे नहीं आप कहना क्या चाहते हैं माला मैं ये कहना चाहता हूँ कि चलो मैं तुम्हारा एडमिशन करवा देता हूँ और उसके साथ कॉलेज के नामी प्रोफेसर के के राय से तुम्हें फ्री टूशन भी दिलवा दूँगा कॉलेज की लाइवरी से तुम्हें जितनी भी बुक चाहिए ओ भी मैं दे दूँगा क्योंकि मैं लाइदे दिया नूँ और अच्छे नंबरों से तुम्हें पास करवाने के बाद अपने अन्य दाता से कहिकर तुम्हें अच्छी से एक सरकारी नौकरी भी दिलवा दूँगा लेकिन माला मुझे इसके बदले में तुमसें कुछ नहीं चाहिए कुछ भी नहीं चाहिए लेकिन माला आज तुम मेरा मूड बना दो यार सर मैं ऐसे वैसे लड़की नहीं हूँ अरे मैं कहां कह रहा हूँ तुम ऐसी वैसे लड़की हो है क्या है नहीं माला तुम तो अच्छी तर जानती हो कि कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है चले लेकिन से में आपका मूड कैसे बनाऊंगी अरे ये तो तुम मेरे पे छोड़ दो कि मेरा मूड कैसे बनेगा आओ मेरे साम्ट सुरी आप क्या कर रहे हैं दीदी इतनी उदास क्यों हो और आज तुमने खाना भी नहीं खाया क्या बात है रतना तुमारा एडमेशन हो गया इस बात की मुझे बहुत खुशी है लेकिन मेरे एडमेशन के लिए मेरे परसेंटेज कुछ कम पड़ रहे हैं अगर इस पर एडमेशन नहीं हुआ तो मम्मे पापा को बहुत दुख होगा दीदी चैंशन लेने से क्या एडमेशन हो जाएगा पहले तुम अपना मूर ठीक करो फिर देखते है एडमेशन के लिए क्या हो सकता है रतना तुझे तुमालूम ही है कि मैं पिछले साल फेल हो चुकी हूँ और अगर इस साल मेरा एडमेशन नहीं हुआ तो मेरी तो सारी जिंदीगी बरबाद हो जाएगी ओ फो दीदी क्यों इतना परेशान होती हो एडमेशन के लिए कोई ना कोई रास्ता जरूर निकलाएगा पदली तु कौन सा रास्ता निकालेगी तुझे तो मालूम ही है इस कॉलेज का प्रियूसिपल कितना सकत है तुम इस बारे में सोचना छोड़ दो एक दो दिन में कोई ना कोई रास्ता निकलाएगा अब चलो खाना खाते हैं गुद मॉर्णिंग सार गुद मॉर्णिंग तुम फिर आगें मैं तुमसे पहले कह चुका हूँ कि तुम्हारा अडमिशन या नहीं हो सकता है लेकिन सर, मुझे इसी कॉलेज में एडमेशन चाहिए बेबी, मैं तुमसे पहले भी कह चुका हूँ कि तुम्हारे मास बहुत कम है तुम्हारे एडमेशन का कोई चांस नहीं हलो, हाँ, हाँ, याँ, सर ओकी, सर हाँ, सर थेक है, सर नो प्रव्लम, सर तुम्हारे एडमेशन हो जाएगा लाओ अपने फाई थ Qui thank you, sir, thank you very much थेक है, तुम्हारे एडमेशन हो जाएगा thank you, once again, sir वापस आओ, वापस आओ किसकी यादों में इस तरह कोई हुई हो, हाँ कहो मांला, कason हो तुम खयालों कि दुनिया से तुम बाहर आओ, तब तो पता चले कि हम कैसे हैं काश हमारे में चमन में कोई भवरा होता, तो हम भी उसके साथ गुन-गुनाते राइट देख पर आई परीद, हैरान नहो, खुदा तुझे भी देगा, परेशान नहो क्या बात है, आज तुम लोग बहुत खुश नजर आ रहे हो हमारे एक खुशी का कारण है कि माला का अडमेशन हो गया है कॉक्रेशलीशिन्स माला, तांक्यू लेकिन तुम्हारे माक्स तो बहुत कम थी फिर तुम्हारा एडमिशन कैसे हो गया तो आज समझ ले चमतकार हो गया तो भाई मेरे साथ भी यह चमतकर करवादो ना जरूर करवादेंगे कल चलना मेरे साथ अरे कल की कल देखना अभी फिलाल यहां से चलो क्यों किसी के सपनों में खलल डालकर विलिन बनने की कोशिश कर रहे हो ठीक कह रही है जुली यह चलो हम चलते है इससे अपने सपने में खोई रहने दो मारो भी अज़ेशन कर दो पता नहीं है संजे कहा रह गया कितनी देर लगा थी आने दो उसे तब मज़ा चखाऊंगी हलो अरे रुको तो सुनो नाराज क्यों हो आदे घंडे से इंतजार कर रही हूँ आते जाते लोग मुझे घूर रहे हैं तुम्हें क्या फर्क पड़ता है और कहते हो नाराज क्यों हो अरे किरन सुनो तो रुको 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 चलो किसी अच्छे रेस्टोरेंट पर मैटते हैं फिर रेस्टोरेंट आखिरी कब तक कितनी बार काया है कि मुझे अपने डैडी से मिलवाओ लेकिन हमेशे तुम बहाने बना देते हो समझा करो किरन सिर्फ साथ आठ दिन बस फिर साथ आठ दिन फुसलाना तो कोई तुम से सीखे देखो आज रात में किसी काम से दिल्ली जा रहा हूँ वो भी डैडी के काम से है साथ दिन में लॉट आँगा प्रामिस साथ दिन? साथ दिन कम होते हैं क्या? मैं नी जाने दूंगी तुम्हें समझा करो किरन यह डैडी का हुक में टाल नहीं सकता हूँ नहीं गया तो मेरा कोट मर्शल कर देंगे लेकिन यह साथ दिन तुम्हारे भी ने कैसे बिताऊंगी कभी सोचा है तुमने? समझा करो किरन यह डैडी का हुकम है ना उनका हुकम टाल सकता हूँ ना ही मैं तुमसे दूर रह सकता हूँ लव यू किरन लव यू तू संजे कनों में ज्ञाला कने में माला कनों में ज्ञाला पहन के निकिली कवारी पहन के निकिली कवारी सुन जाले मां जाएगी कहाई मुझको यहां छोड़के शीशे साना फुक दिल है हमारा जाना ना तुम तोड़के आजा मेरी जान आजा मेरी जान आजा मेरी जापा हो में भरे दुनिया की नद्रों से तुझ को छिपालों तो बसी है निकाह में बंगला तिला तुझ काड़ी दिला तुझ कहे तो दुनिया की सेर करा तुझ बंडिक बुला तुझ पिया हारा चातू ना जा ना जाने आजा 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 मेरी जापा हो में अरे दुनिया की नद्रों से तुझ को छिपालों तो बसी है निकाह में दिल ना दोड़ो ता मन ना छोड़ो दोरी हमसे यूमे न मोड़ो आजमाना है आजमाने तेरे लिए मैं जहर भी खाड़ू मजनु मैं तेरा राधा मैं तेरा तेरी लगाऊं कलियों का फेरा सामझ ना आए तुझ को आजानम कैसे मैं अपना तुझ को बना लूँ सर को जुका के आशिक बेचारा हातों मैं मागे हात तुमारा जीते जी मैं मर जाओंगा पाना सका अगर साथ तुमारा ना जा ना जाले आजा आजाले आजा मेरी जबाहों में हरे दुनिया के नजरों से तुझ को छिपा दो तु बसी है निगाहों में हरे दुनिया के नजरों से तुझ को छिपा दो तु बसी है निगाहों में हरे दुनिया के अजरों से तुझ को छिपा तु बसी है निगाहों में पनाला जी नमस्ते नमस्ते माला कैसी हो तुम ठीक हूँ यह मेरी फ्रेंक किरन है अच्छा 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 और इससे एडमिशन चाहिए मैं बड़ी उमीद लेकर आपके पास आई हूँ प्लीज इसका काम भी आपको ही कराना होगा माला तुम तो जानती हो कि मैं कितना धार्मिक प्रवित्ती का आदम हूँ अगर मैं किसी जरुवत मन के काम आ सकूँ तो इससे बड़ी मेरे लिए उस वभा की बात क्या हो सकती है पनालाल जी मैं अपने एडमिशन को लेकर बहुत परिशान हूँ अगर आपने मेरे एडमिशन करवा दिया तो आपका मेरे उपर बहुत बड़ा एहसान होगा अरे कीरन जी इसमें अहसान की क्या बात है मैं तो जब रोज सुबर सो कर उड़ता हूँ तो इश्वर से एक ही प्रात्ना करता हूँ इश्वर मैं इसी तरह आप जैसे जरुवत बंदों के काम आता रहूँ माला मैं अभी अपने अनदाता के पास जा रहा हूँ और इनको अपने साथ में ले जाता हूँ और उनसे मिलवा देता हूँ यह समझ लो कि इनका अडमेशन कर हंड़ेट परसंट हो गया ठीक है तुम बेफिकर होके होस्टल जाओ जाओ ओके सर आप इसका ध्यान रखेगा कोई शिकायत का मौका न मिले अर्य तुम भी कभाल करती हो मारा जब एक बार कह दिया कि तुम अपने होस्टल जाओ तो जाओ चले ओक्राइब साहब आपसे मिलना चाहते हैं पुलिस आप इन्हें पहचानती हैं जी हाँ यह मेरी बड़ी बैन के रन है कल सारी रात यह रूम पर भी नहीं आई मैं इसकी चिंता में रात बर सो भी नहीं सकी क्या आप जानती हैं इस वका है को आप मेरे साथ हास्पिटल चलियं मैं बताता हूं इंस्पेक्टर साब सब तीक तो है आप यह मेरे साथ कर चंट कर चंट दिदी, दिदी, क्या हो गया तुम्हें दिदी, दिदी, आखे खोलो दिदी तो मुझे अकले छोड़के नहीं जा सकती, दिदी, दिदी, आखे खोलो दिदी, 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 आखे खोलो, दिदी, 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 आखे खोलो देखे, आप ज़रा हिम्मत से काम लीजी इस्पेक्टर साहब, यह सब कैसे हो गया इन किलाश हमें रोड़ पर मिलती देखने से दो ऐसा लगता है, कि एक्सिडेंट लेकिन पोस्ट मारम क्रिपोर्ट यह सावित करती है, किनका मरडर हुआ है और मरडर के पहले कुछ लोगे नेका बलादकार भी थे अवालाद, लास्चिन के हवाले करते हैं यह सर्ड़ी मिस्टर विजय, इस लड़की के बारे में मैं आपको कोई जानकारी नहीं दे सकता यह लड़की मेरे पास आई ज़रूर थी, लेकिन अभी तक इसका एक्मिशन नहीं हो पाया था थैंक यू वेलकम, ओके बाई, थैंक यू मन्द बुधी, मेरा नाम मन्द बुधी नहीं पांडे है अरे भाई तो मैं भी चेरिया हूँ एम बी का मतलब होता है मन्ध बुद्धी समझ ले और टीबी का मतलब होता है तेज बुद्धी यानि तेज बाल बहादूर समझ ले आपे टीबी का मतलब होता है टीबी की बिमारी अपे तु बिमारी है दूर हट दूर हट कही मुझे ने लगता है अब बात बिगड़ जाएगी अबे पिगड़ेगी क्या अब वो सामने देख बिगड़ गई लगता है मिया बीवी का आपस में लफड़ा हो गया है और हमारे पास रिपोर्ड लिखवाने आ रहे हैं चल वहां जाकर देखते हैं इंस्पेक्टर साब अर कुमारी हूं अरे ये गुंडा है गुंडा, रोज मुझे छेड़ता है, कभी सीती बजाता है, तो कभी गाना गाता है, या आज मुझे देखते ही गाने लगा, अरे चल कहीं अकेले में, मुझे डर लगता है दुनिया के मेले में, मुझे कहता है चलने को, अच्छा, तो आप अभी तक कु पर आमारी था कुछ नहीं कि यह मैं अपने रज्टे पर सीड़े जा रहा था पागल लड़की को चेड़ता है वो भी अकेली देकर सब्सक्राइब आठी अबे चल अंदर चल ये क्या तवाशा लगा रखा है इस सर ये गुंडा मुवाली है ना इस खुश्रत कन्या को छेड़ रहा था मुस्कुरा के अबे कदो ये तुम्हें गुंडा नजर आता है कि किसी लड़की को छेड़ सकता है नजाने कब अगल आएगी तुम लोगो को स अबे यहां बर्बाद जिवानी बाहर जाए रहे हैं अबेहो कुप कही कह है कि मैं कमी सर आये इंस्पेक्टर आये क्याने करक्ष्ट कैसे कि आपने सर जो लड़की इस हॉस्टल में रह रही थी उत करेक के बाद मर रहो चुका है उसी के तहक्किकात करने आया हूं मैं हाँ इंस्पेक्टर वो ख़वर मैंने भी सुनी है और वो ख़वर सुनने के बाद में बहुत परेशान हो गया है वैसे उस लड़की ने हमारे कॉलेज में एड्मिशन नहीं ले थी आरा कि वो लड़की आई थी एड्मिशन देने के लिए लेकिन इंस्पेक्टर अब इस सवाल दो उठाएंगे उठाएंगे और जब जनों का सवाल उठाएगी तो जवाब देना बड़ा मुश्किल हो जाएगा मेरे आपसे तरखास है आप किसी तरह से भी गुन्यागारों को गरफतार कीजिए सरकार से आपको जो भी मदद चाहिए मैं आपको दिलाने के लिए तरह से जाना चाहता हूं उस लड़की के केस से जुड़ी कोई जानकारी अगर आपके पास आई हो तो नहीं स्पेक्टर अब तक तो कोई जानकारी हासिल नहीं हुई लगिन जैसे कोई इंफरमिशन मिलती है मैं आपको ज़रूर बताऊंगा वोके सब में चलता हूं एक ब है हलो डैट कैसे आप हलो बेटे कैसे हो तुम कैसा राह सफर तुमार ओ फैंटास्टिक बहुत अच्छा मेरे काम का क्या हुआ आस तक आपका काम के भी रुकाए डैट सभी कंप्लीट करके आया हूं और परसोस की रिपोर्ट आपके पास पहुँच जाएगी आम मैं समझ के किसका फोन होगा रखना क्या वा थे मुझे यहां क्यों बुलाया है तुम रोकियो रही हो दीदी क्या वा दीदी को क्या वा किरन को दीदी हम सब को छोड़कर चले गई है संजय भीया क्या कर चलेगे किरन क्या वा उसे आखिर तुम साब साब बताती क्यों नहीं रतना क्या बते बोलो संजय भीया पता नहीं किंदर इंदुना दीदी के साथ बलात कार करके उन्हें जान से मार डाला नहीं रतना आएसा नहीं हो सकता कह दो कि तुम जूट बोल रही हो मेरे किरन के साथ कितना बड़ा नया नहीं हो सकता है ए भगवान ये किस गुना की सजा दी है तुने मुझे संजे भीयर अगर आप ही हिम्मत हार जाएंगे तो हमारे आसु कौन पोचेगा रतना उन दरिंदों का कुछ नाम पता मालूम हुआ अभी तक तो नहीं कोई बात नी रतना आज से मेरे जिन्दी का सिर्टेकी मकसद होगा किरन के खादिलों की तलाश अरून अरून तिवारी सबसे जरीला नशा जो होटों से तपकता है ऐसकी खादों से जरीला निटायओ आज़ी बुला दाना又 चुड़े जो अचाल मेरे नोट्स थे ना तका भर कला ने कर ले आओँगे कुछ नहीं आता है हलो सीता, सलमा, सूजी आप वो गेट दो छोड़ दूँ नो थैंक यू मैं लिफ्ट की बात कर रहा हूँ लिफ्ट देना कोई गुना तो नहीं है लेकिन हमें लिफ्ट की कोई जरूत नहीं हटो मेरा रास्ता छोड़ो मैरम, मुझे लिफ्ट देने का बहुत शॉक है मैं अपना शॉक हराल में पुरा करता हूँ एक शॉक की बिमारी मुझे भी है तुम जैसे लुचे लफंगों को सड़क पर जूतियों से पीटने की कहो तो मैं अपना ये शॉक पुरा करूँ कहां चलती लड़कों को छेड़ता है वैं तेरी तो आप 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 कुछ आप याद रखिदा चोड़ो गारे तुझे पेदी तो चोड़ो गारे तुझे तो चोड़ो गारे तुझे नियुद्ध कुछ आपको छोड़तो नहीं आ है नहीं आज तो भागया लेकिन एक नएक दिन इसे जेल की हवा ज़रूर खिलाऊंगा क्या मैं आपको होस्टल छो सकता हूं चलिए जी बस आगे यहां रोक दीजे था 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 लुप लुप पा था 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 आई लव यू अर्याब आई तुम्हे बुक बोलाई थी वही दिने आया तेंक यू आई चाही बीटेर नहीं आज नहीं फिर कभी मैं चलता हूं बाई बाई मेरे फोटिग्राफ्स अबै हम चुवरा तो क्या हुआ इंसाने भी कोछ चीज़ है समझा तो मैं पत्र महीं को बाई जी यार आउ आउ आपला आता हूं मैं चुनिये मैडम आउ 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 क्या कह रहे हो तुम्हा आउ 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 इसकी तो कमाल है सब्सक्राइब अरे क्या यार मातूर साहब कहां है आपका गुर्गा अमा क्यो मरे जा रहो यार अरे यह उमर में इतना उतलवा पर अच्छा नहीं होता यार नमस्ते मातूर साहब अरे मातूर खुश्बू की बोतल है भाई अरे जनाव खुश्बू की बोतल नहीं यह तो खुश्बू का खजाना है अब बना अब तुम्हारी चर्चा हो रही थी आओ मालिक यह रागिनी है प्रिंस्पल साहब ने इस बहुत परिशान करका मालिक यह लड़की ना बढ़ने में बहुत होश्यार है लेकिन प्रिंस्पल साब है ना इसे अड्मिशन ही नहीं दे रहे तो परिशान कर रहे प्रिंस्पल क्यों लगता है मातूर साब आपका प्रिंसिपल इस खुशुरत लड़की को एड्मिशन देने के लिए मोटा डोनेशन मांगता है बोलो कितना प्रिंसिपल के उसूलों का अच्छाए में हरिश्चाद्र से चार कदम आके चलता है हमारे प्रिंसिपल साब मैं तो बहुत तंगा चुका उस प्रिंसिपल से अरे कुछ ख्याल ही नहीं या इन बच्चों करीयर का ख्याल नहीं के फ्यूचर का ख्याल नहीं यह बरबाद हो जाएंगे ना चलो दोस्तों हम मिल जूल के इस लड़की का एड्मिशन कराएंगा जो इनके लिए चाय हो जाय क्यों भाई को बेंग को देंग्च ऑच्ब जै एक अ को अँधिक अभी आप यह जाएंग आप यह दो युदेंग अच्छों प्रिए रहाद पोल्ड रिंग निम्द्वे पियो पियो ना पिलो क्या पिलो कोलवें भावी चान क्या पाथ खमाल अंगड़ाई है तन पतन में आग लगी तन पतन में आग लगी क्या पाद है? क्या टाव के लाया कुरगे? क्या हो गया? चलो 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 मैंधी चलाओ तुम एकदम कमीने और भट्या इंसान हो तुमने मेरे साथ धोका किया है मैं पुली स्टेशन जाओंगी तुम्हारे कलब कम्प्लेंड करके आओंगी पुली स्टेशन जाने से पहले जरा इसे देख लो मेरी ज्यार हाँ हाँ देखा तुमने पुली स्टेशन जाओगी तो हमारा कुछ नहीं बिगड़ेगा बिगड़ेगा तो सरफ तुम्हारा क्योंकि इन तस्वीरों में तुम अपने कपड़े खुद उतार रहे हो अब तुम सोच लो कि तुम्हे कोलेज जाना है या प्लो स्टेशन अब तुम्हे कोलेज जाना है यहापन जो स्टेश मेरे हम का ये पसाना दिया तूने ओ जमाना मेरे हम का ये पसाना दिया तूने ओ जमाना मैं कहाँ जाओ वदाब रास्ते सब बंद यहाँ मेरे हज कल में तनहाई कोई नहीं है संग यहाँ संगे संगे इन्या है संगे अ मैं यहाँ आरे है इतनी सारी लड़कियों की तस्वीरे देड़ी के गुदाम की सेख में? ताच्चीब की बात है मैं तो आज तक डेड़ी को एक नेक इंसान और समात सिवक समस्ता रहा है अब मुझे इस बात का खुलासा करना ही पड़ेगा किरन की हप्तिया और पलतकार आखिर किसका हाथ हो सकता है और फिर टेड़ी की गुदाम बाले सेफ में एकनी सारी लड़कियों की तस्वीरे है इसका रास क्या है किसे मिलो उसे मिलो जाओ पहा देदू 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 किसे अपना देल जमा किसे मिलो उसे मिलो जाओ पहा देदू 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 किसे अपना देल जमा दिना है दिना है दिना है दिना है दिना है दिना है किस गदू उसको दू इस गदू दिल मेरा इतने ना बिताब है दिल कि एहना न मान मेरा इतना विताब है दिल, एहला न माने मेरा, किसको दो, किसको दो कोई तो भी ले जो मुझे अपना पना ले आ, सोचता इतना क्यों जीवन के दिन चाओ कोई तो मिले जो मुझे अपना पना ले आ, सोचता इतना क्यों जीवन के दिन चाओ दीरे धिरे करो प्यार, होले होले करो प्यार, सिरिना मिलूंगी दो बारा, खाली गया जो भार कोई तो मिले जो मुझे अपना बना ले आ, सोचता इतना क्यों जीवन के दिन चाओ कोई तो मिले जो मुझे अपना बना लेया दोस्ता इतना क्यों जिवन के दिनचा आजाज, जानिमान, जल रहा ये बजर कैसे बुजगी जानो, दिल की ये बजर कैसे बुजगी जानो, दिल की ये जल तुम्त तुम्त तноत…त 2030 скоро अब जो गई तो फिर हाथ नहीं आओगी, बाप में कम पच्छताता हूँ कोई तो, आओ नॉ और इसकने बढ़ने लगे ये पुदी, आज से आगे बढ़ने लगे क्या कहूँ, कैसी कहूँ दर्दे, कैसी साओ भी न दिये, मैं कैसे रहूँ क्या कहूँ, कैसी कहूँ दर्दे, कैसी साओ भी न दिये, मैं किसी रहूँ इसको दू, इसको दू, इसको दू, इसको दू, दिय मेरा इतना बिताफ है दि, रहना न मान मेरा इतना बिताफ है दि, रहना न मान मेरा किसका दो, किसका दो आज तो छमिया ने दिल खुश कर दिया यार ओमाइ गाद जंदा कितना हुआ यार चिल्लर कौन गिने गाए यार मेरी चमिया आने वाली ती आई नहीं यार चमिया इतनी जल्दी कप्रे बदल लिया ये तो शुदर कही भाई जो चमिया जिंदा भाई छत्रा कितना हुआ क परी कमा इतना हुआ परी कम गडा कुछ इस लाज के हर एंगल से फोटोग्राफ लेलो और पांडे यह सर यहां रखिए हर चीज के फिंगर्प्रिंट से लेलो सर अभी ले लेता हूं मुस्क्रा के इस लाज को सील करके पंजना मात यार करो जी और आसको पोस्ट मारं के लिए भेज़ दो ओके सर एफ फोटोग्राफर मेरी भी एक फोटो लेले मुस्क्रा के अरे राय साब मुझे तो बहुत ज्यादा डर लगता है यह सबसुरी आदम खोड़ डायन कहां से अटब की अरे दिखा पर अरुन वो जोदरी साब को किपनी भयानक मौत मारा है कहीं उसकी नदर हम लोग को पतों नहीं है ना क्या पक्वास करता है पन्ना यह कतल किसी आद सबसे ज्यादा की बात तो है पन्ना इस पांच नमबर ने तो हमें बहुत चिंता में डाल दिया है अरे भाई जितनी जिंदा करोगे उतनी जिंदा बढ़ती जाएगे मैं भूत प्रतों को नहीं मानता वैसे भी दुनिया में भूत प्रतों को चीज है ही नहीं पकवास है कम बाक्त अरुन बैस जरा अनदाता को फोन तो लगाओ और उनसे पूछो कि इस बारे में उनके क्य ख्यालात है आरे वो भी अकी नहीं करते होंगे यार अरुन एक बार पूछो तो सही ठीक है पूछता हूं हलो हलो सर मैं आरुन बोल रहा हूं हां बोलो तिवारी क्या प्राब्लम है सर आपने इस आदम को टायम के बारे में कुछ सोचा अरे क्या बखवास करें यार तिवारी आज के सुभाइग गयारी क्योंकि मैं तुम्हें ऐसी बात वोन विश्वास करते हो अरे यह भूत प्रेट कुछ भी नहीं है यह सब कालपनिक है दुनिया में इसका कोई अस्तित्पनी है यार यह तो सब तांतरिक मांतरिक बाबाओं का अपना धंदा चलाने के लिए उड़ाई के अफवाएं हैं पर कुछ भी नहीं तुम फिकर मत करो सिब ठीक हो जाएगा थांक्यू सार आचल सब टरफों के एक नंबर के अरून मैं वो पन्ना क्या बोले अने दाता वही कह रहे हैं उनको इन बात पर यकिन नहीं है उनके एक ह्याल में चौधरी का कतल किसी आदमी ने किया है टायन ने नहीं करने के वह सही कह रहा है अरून मैं चौधरी का कातिल कोई बहुतते दिमाग वाला आदमी है जिसमें डायन का ढोंग करके हम सब को चक्कर में डाल दिया है अधियार टीवी अरे भाई मेरा नाम तेज बहादूर है यार एक खामकार मुझे जल्दी से एक बीडी पिला दे इससे पहले के इस्पेक्टर सावाज यह पगार तो मिलती है लेकन इतनी कम बड़ी मुश्कल से घर की दाल रोटी पूरी होती है बीडी कहां से प्यों अच्छे बता कल मैंने तुझे सुकानोड दिया ता उसका क्या किया मैंने क्या किया दे दिया होगा अपनी लच्चो रानी को ले मेरी रानी कि अरे यार एक बात बताऊं वो लच्चो रानी है ना तेरे बारे में पूछ रही थी मुश्क राके यही पूछ रही थी टीवी भहिया राकी बंदवाने कब आ रहे हैं माचस कहां गई? अबे पांड़े के बच्चे, तूने मुझे बीड़ी के चक्र में पुल्लो बनाया मैं तुझे नहीं छोड़ूगा, नहीं छोड़ूगा तुझे कि इसे नहीं छोड़ोगे बादूर? सर जी, मैं बीड़ी पीना छोड़ रहा था न? सर मैंने इसे बहुत समझाया यह बीडी बड़ी गंदी चीज़ है इसे मत पिया कर यह ले चलो इसकी सवाइब आगया कि बीडी पीना बुरी बात है क्यों पंडे तुम बीडी नहीं पीते है सर कभी नहीं मेरे खानदान में कोई बीडी नहीं पीता तो मैं कैसे पीऊँगा सेड़ी देखा देखा पीडी पीने का नतीजा सर्ण मैंने इसको कितनी बार समझाया ये पीडी बड़ी गंदी चीज़ है इसको पीने वाला कभी बुड़ा नहीं होता वो कैसे क्योंकि वो जुवानी में ही उपर चला जाता है मुस्करा के अजी तुम दोनों मेरी बात ज्यान से सुनो और सोच समझ का जवाब देना कल मैंने धरम चौदरी की पोस्पारण रिप्रट पड़ी है तुम दोनों ने लाज देखी है और रिपर्ट भी पड़ी तुम दोनों बताओ कातिल कौन है सर मुझे अठारा साल हो गए हैं पुलीस की वर्दी में बीन बजाते हुए मैं तो लाश को देखते ही समझ गया था कि कातिल कौन है अच्छा कौन है सर वही आदम खोर डाइन मुझ कुरा के कि शारी सर अठारोत साल होगै नौकरी करते ही सर यहाद टो मैं इनसे 2 साल वह से और और अज मैं है वल्दार हुए पहले के दिया था आदम खोर डाइन कातिल नहीं है कातिल कोई और है अच्छा तो फिर कातिल कौन है अच्छा दॉन के साब कि कॉसकता हूँ आदम खोर डायन कातिल नहीं कातिल भूतनी है भूतनी है अच्छा तुम बताओ दोनों में क्या फर्क है सर दोनों में इतना ही फर्क है जितना गदे में और घोडे में हमूज कुरा के शट आप and get out from here यह आदम खोर डायन आकर क्या बता है समझ नहीं आ रहा है हम्री दीधी की है सरकार की जीचा पानी बरे दीधी की है सरकार की जीचा पानी बरे अरे कोई नहीं आ रहा है अरे वो हवल्दार ही आ जाता आए आए ना जाने इसे देखर मेरे दिल में कुछ-कुछ होता है लच्छो जी हो गया कैसे बाती करते हो अभी टोंबी शादी भी नहीं हुए अभी कैसे हो जाएगा आए आए क्या अदा क्या जलवे तेरे लच्छो अरे लच्छदी मैं वो नहीं पूछ रहा जो आप समझ रही है मैं तो ये पूछ रहा हूँ मेरे कपड़े होगे क्या प्र दे दो ना मेरे कपड़े मुस्करा के अरे हम प्लीस वाले हैं दिल वाले हैं तुमारे पैसे लेकर मैं भाग थोड़ी जाओंगा पूलीस वाले हो इसलिए तो कौनों बरोसा नहीं है लच्छो जी मुझ पर बरोसा कीजिए मेरे बाप का नाम बरोसे लाल है लच्छो जी मैंने आपको दिल दिया है आपका बिली चुकाऊंगा जल्दी से बताओ तुमारे कितने पैसे हुए मुस्कुरागे ज्यादा नहीं सिर्फ 50 रुपे 50 रुपे दस कपड़ों के जल्दी से पताओ तुमारे कितने पैसे आफ कितर पैसे हैं अरे कांगे किदर गया तुमारे पैसे है वो मेरी ही तो जाता हूँ जाता हूँ अच्छा तो हम चलते हैं अब जब दोबारा पगार मिलेगी ना तब ही यहां आना आउंगा जरूर आउंगा तुम्हें साथ लेकर गाउंगा क्या उस्ताद जेप में फूटी कोड़ी भी नहीं है दस दिनों से बोनी नहीं हुई और पेट में पेट में चुए अलग दोर रहे हैं अरे मेरे प्यारे प्यारे जिंगा अब यहां तोड़ा सा सबर कर समझा क्या नमस्ते सर जी नमस्ते सर मुस्क्रा के क्या कहा नमस्ते सर सर जी मैंने अब यह भी इस मकान के पेछे चोर को जाते देखा अगर आप उसे पकड़ लेंगे ना तो कसम खुदा कि आप इंस्पेक जाओंगा तीबी मुझे सर कहेगा लख्षों मेरे कले से लिपट जाएगी सर, सर, क्या सुचने लगे सर? मैं उस चोर को जुरूर पकड़ूंगा तुखड़ी सर? सर जी, आप चोर को पकड़ो कैसे? कपड़े तो आपके हाथ में, लाइए ये कपड़े मुझे देदी जी, आप जाके चोर को पकड़ो, मैं यही खड़ाओं घंटी बजाके आप यही ठ्यारो आपे बच्के मोटे घंटी, चाडचाड चले मेरी पेक पर, आरा चोर सा पकाल ले ना, पकाल ले ना क्या बताओ, मैंने मकान के पीछे चपा चपा चान मारा, मगर कोई चोर नहीं मिला, एक गदा मिला, उसने भी द्रती मार दी अरे अरे अब क्या होगा, ना मेरे पास कपड़े है, ना पैसे, यूटी पर कैसे जाओ, अरे, अब क्या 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 हो, इंस्पेक्टर साहब, मेरी दीदी के कातिलों का कुछ पता चला, अभी तक तो कोई सुराद नहीं मिला है, लेकिन मुझे पूरा यकीन है, एक दिन में किरन के अर्ट्यारों को, ज़रूर किरिफतार कर लूगा, जी, एक पलिस ओफिसर होने के नाते ही आपका फर्ज बनता है, लेकिन क्या आप एक दोस का फर्ज भी निवाना चाहेंगी, क्यो नहीं, इन जानित के जितने भी फर्ज होते हैं, वो मेनी भावगा, किरन दीदी की मौत के बाद, मैं बहुत अकेली हो गई हूँ, क्या आप मेरा साथ दे सकते हैं, ज़रूर्द हूँ, आज से तुम अपने आपको पिलकुल अके अमस करेंगे, उस्ताद, उस्ताद, आप मुझे भुख पर्दास नहीं होतां, उस्ताद, अरी, तब लोगा क् आप मेरे प्यारपरा नाजने छेंगे, तोड़ा साबर तो कर जड़ा, आपा देख, देख सामलेत नहीं है, बक्रा आरा है, इसी डिस्को में जाए, इंग इडिंग, इसी होटल में खाए, दूंग दूंग, इनी कप्लों से, इस बक्रे को हलाल करूंगा, अब फेर मा तु नमस्ते, इरो साहेब, नमस्ते, पर हम नहीं समस्ते, नमस्ते, इतनी तेजी से, आप कहा जा रहाते हैं, गंटी बजाके, अने, कप्ड़े लेने जा रहे हूं, परे सब्चू क्यों पूछ रही है, सर्जी, लक्चु ने कहा था, हवल्दार साब को देदेना, कप्ड़े ग था किस वाध कि दो रुपए अधे तो माली लट्चो ने कह था है न एयर साइब बेकारी ले में और मेरे कर आंगओ गैसे आधन मैं तुझे ले इसे पर्भान आधा है अ थैध्या बंस nah तू इतनी दिक से आ रहा है यह तो बता तेरी वर्दी कहा है अरे ओटीवी क्या बता हूं वर्दी क्या मेरे सारे कपड़े दो ठगों ने ठग लिये ना रहा था अपनी प्यारी प्यारी लचों के पास से और वो मेरे नो कपड़े लेकर नोगों 11 होगे वारे मेरे सीनियर होगा दो ठगों ने ठग लिया है और तू धकर आ गया अरे चलता की सिवा तू क्या खाग करेगा अबे ये कपड़ तो मेरे है तेरे बस घास है होता है होता है अक्सर ऐसा ही होता है एक तो गुद्धी कम उपड़े जाने का गम अगर तेरी जबा कोई हो रोता ना तो वो भी पागल हो जाता जैसे तू हो गया है मेरे कपड़े देखकर अबहानी यार पांडे वैसे तो ये कपड़े तुम्हारे पर मेरे कपड़े यह पता ये कपड़े तेरे पास आए कैसे मेरे बस अरे मैं अपने कपड़े लेने जा रिया था रास्ते में मुझे लंबू और टिंगु मिला उसने बोला साथ ये तुमारे कपड़ें लेने कपड़ें ले लिए और उसे दूसर में दे दिये क्या कहा तुम्हें दोसर में दे दिये मुझकडा के अवे ओ टीबी अवे ओ अकल के दुश्मन अवे ओ लबू जुन्ने तेरी पुती है छोटी और नियत है खोटी अरे ये वहीं दोनों ठाक थे जिनों ने मुझे ठेका था अब वो तेरे दो सर्मेठा कर ले गए है हम अचाने है आगाँ है मैरे भी सपने है थे मेरी भितानी मेरे भी सपने है थे मेरी भितानी मेरे वक्त निम्छ पालोटा बनी दुश्मन जवानी मैं वहाँ जाओं बताओं रास्ते सब भन्ज यहाँ मेरे हर पल में तरहाई कोई नहीं है संग यहाँ सर्दे सर्दे दुनिया है सर्दे और रैसाब एलब भूठ परेड़ डायन को बानते ही ने सबसных मानते तो हम लोग वह लगिन कर कै सकते हैं देखिये राइस जान है तो जहां हमें पुलिस का में याolis को है चो क्छट ने हैं दरेखिए ङुकर को इंसान होता तो पुलिस कुछ कर भी सकती थी और Bereich अम योई यह किसी तांतोरी का शारब लेना चाहिए इस फेसी तांतर अज़े तंदे की तलाश करके आपको खबर करता है जलता है अ कि अ कि आपी आपे जम्रेश अब कुछ तेरी वितिल समझे में आया गंटी बजा के इस अब समय गंटी बजा आपाम समय गंटी बजा के दरते हैं माराज मुझे बचलो चोटे से बच्चे को छोड़कर मेरी पीवी माई के चली गई है मैं जब भी उसको लेने सस्राल जाता हूं सब्सक्राइब यह बारके भगा देते हैं महाराज, मुझे बचालो, मुझे बचालो महाराज ये धागा बाए हत में बाढ़ ले तेरी भीबी, खुद बखुद धागे साथ में खिचिछ चली आएगी केला चिंगे अलाख निरंजन जेहु भबड़िश, जेहु महाराज महाराज, मेरा प्रेमी किसी दूसरी लड़की के चक्कन में पड़ गया, इस बात से मैं बहुत प्रेशन हूं, मेरा कल्यान कीजिए महाराज अलक्त निरंजन, फुत्री, ये धागा पाएं हाथ में बाद ले, तेरा प्रेमी खुद में खुद धागे के साथ में खिचा चला आएगा, इक किस रूपे डाल दे छिंगो की जोली में, अलक्त निरंजन अलक्त निरंजन आरे ये बाबा, आतकल मेरा धंदा बडा मन्द चला आ रहे है, कोई माटे मेला पायसाए नहीं देता, बड़ा दोख्के दिल काटे हुद रहे है बाबा, कुछ अइसातर, कि मेरा धंदा वे चल पड़े, हीड़ेगे के दूअ से तेरा में धंद चले गए रहे है, कुछ प तूराइब बापा तुने तू अभी चे मेरा धंदा चलू को ढिया बापा देरा वे धंदा परे जोर से चले मारों अरे नहीं महाराज ऐसा मत कहिं है महाराज अरे घर आए फर्यादी को मत भी लाएँ माराज आप तो दाता है अंतर्याम है वो आदम को डायन मुझे मार डालेगे अ बाबा की जोलिम हजार रुपाय डाल, तेरी मुसेब बूर हो जाएगी, अलाख ने रंजन, बच्चा ये धागा अपने गले में बांद ले, जब तक ये धागा तेरे गले में बना रहेगा, तब तक तु डायन सा बचा रहेगा, एले बच्चा अरे, अरे, महराज कीजे हो, महराज कीजे हो, महराज ने रंजन, महराज अदी राज, कभी राज, पित्री राज, दुखी राज, दुखी राज, दुखी राज, दुखी राज, वगेरा वगेरा, बाबा, चल्दी से निकल लो, तू ठीक कर रहा है, खहरिए महराज, मैं मेरे हाथ से फिजल रही है मुस्कुरा के बच्चा मैं तरह सारा तुख समझ गया तेरी सारी मुस्बस समझ गया अब 101 रुपे निकाल तेरे सब कर स्टूस हो जाएगा 101 यह लो तो रुपया एक रुपया हुडा रहा है बच्चा ये धागा दाइने हाथ में बांदे, इस धागे के जोर से तुम्हारे पास दोली चली आएगी, अलागी ने रंजन महाराज, मेरा सबसे मणा काटा है, मेरा चोड़ीदार, कोई ऐसा उपाय करिये, कि वो अंदा हो जाए, ताके वो मेरी गर्फ्रंट को देख ही न सके अलागी मेरा अंजन, एक सो एक रुप्य आओ निकालो, एपी कस दूर जाएगा बच्चा एक सो एक, आज की सारी कमाई तो मैने तुम्हें दे दिये लुक है अभी राको, सोते बग, आखों में जोकी नाशक भस्म लगा लेना, तुम्हार दोस्त, जोड़ीदार, अंधा हो जाएगा, अलार्ट कि अंधा हो जाएगा महराज, आज तक जितने मिले हैं स्वामी, सबने कमाई है पदनामी, अगर ऐसा नहीं हुआ ना, तो मैं तुम्हें अंदर कर दूँगा मुष्पुरा के का फसा थी निए वाओ बड्राम स्वामी जी अलाख नीख न अगर बच्चा? स्वामी जी, मैंने आपको पहले कमी के लिएफी देखा है जो भक्त हमें चाहते हैं उसे हम सप्थे में दर्शन दिया करते हैं बच्चा मुझसे तुम्हारा दुख देखानी जाता है इस लोड़की को अपनी सारी कमाई खिराते हो और खाती है तुम और रिश्च करते हैं अपनी अंतरियामी है सब के स्वामी है सब का दुख दूर करते हैं महराज मेरा भी दूर कर दो ना बचाण निकाल एक 101 रुपया सब कस जूरू हो जाएगा एक सो एक रुपया दे देता हूँ ये ये लो अपे धागा बाद ले जर सामने कोई मुसिबत नहीं आएगी एले बच्चा ले पाराज कुछ ऐसा जमतकार करते हो कि मेरा जोडिकार है ना एक रहते लंगला हो जाए ठेका एक सो एक रुपया हो निखाल मैं किया देता हूँ आए बास जात लेले ये देखा है आपने प्येले कभी कई देखा है अब या या साग नहीं तेरों को लंगला कर दो जा जारेयों महराज लेकिन मैंने आपको पेले हे ऐपने ये ये इखने माल्या ओ आओ आओ माला आओ, वेलकम, मैं तुम्हारा ही इंतजार कर रहा था, क्या बात है, आज बहुत खुश्बू आ रही है, तुम जैसा खुशूरत फूल, जहां मुस्कुरा रहा हो, तुम्हारा खुश्बू नहीं तो और क्या आएगी, चलो, आओ जैनिमन, थोड़ा प्रियार करते नहीं, पहले मेरा सब्जेक्ट पढ़ाईए, और अपना ये लेसन बाद में पढ़ाईएगा, पढ़ाऊँगा, तुम्हारा सब्जेक्ट भी पढ़ाऊँगा, पहले तिलका सब्जेक्ट तो पढ़ लो, तुम्हारे किताब का सब्जेक्ट बाद में पढ़ाऊँगा, प तुम जैसे लड़ की सामने हो, उसे तेक कर कैसे सुधर सकता हूं, क्या कर रहे हो लड़ से पेंव न कुछ कुछ कउष्गerk कुछ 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 самое क révino आवाँ! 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 आवाँ कर दोंब दो कि अब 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 कि अब आ चाहिए थो पहले इन नंबरों को चक्क्र समझ में नहीं आ रहा था लेकिन अब समझ में आ गया है कातिल को पांच मडर करने थे जिसमें चौथे और पांच वे का मडर हो चुका है बागी के तीन लोग बचे हैं हमें किसी पितरा उन तक पहुंचना है और उन्हें बचाना है अब लुटे कह रहे हैं मुस्कुरा के जाएगा वह कैसे क्योंकि अच्शानी की बात कर रहा हूं और तुम के मरने का इंज़ार करें हो सोरी सारी हमेशा गलती करता है मुस्कुरा के अरे इसा कुछ नहीं होता पन्ना मातुर साब नमस्ते अरे मातुर साब कब तक अपने दोस्तों की मौत का मातम मनाते रहोगे आजकल नई कलियां भी खिली बंद हो गई है मातुर साब जिन्गे में कलियों की खुश्बू नहीं है तो मजा नहीं है अरे तिवाली साब इस बेवकुफ को मैं यहीं समझा रहा हूं यह भूत प्रेट डायन कुछ भी नहीं है सब कालपनिक है दुनिया में इनका कोई अस्तित्व नहीं है लेकिन यह खुद डरा किसी तंत्री के पास चले जाओ अरे मातुर साब इसा बकवास है आप तंत्री के पास जाकर क्या करोंगे क्या करेगा औरे भाई दुनिया में डैन वैन कुछ नहीं होता है यह कोई इंसान है जो डैन के नाम से खतल कर रहा है अरे यह बात तो मैं भी अच्छी तरह से जानत जी मैं कोशिश करूंगे अरे कोशिश नहीं काम करो यार अरकल एक नहीं अपसरा को हजिर करो और एक बात याद रखो जिस लड़के पर हाठ डालना उसे अच्छी तरह से जाच परक लेना लड़की जितनी ज्यादा मजबूर और परेशान देंगी हम उतनी सेफ रहेंगे जाओ काम करो नमस्त परदि चलो तुम्हारा काम नेट्टा देते हैं यहां यह मातन साहगो मैं हमेशा तुम्हारी बारे में सूफता रहता अच्छा क्या सोचते हु तो मेरे बारे में शुराओ तो तुम्हारा तो हो यही tag है मैंने प्रोफेर में सीमय बात पर जांते हैं है कि तुम अथूशें कि फ्री में देंगे और आ ओनती उपप्रेसर हूं आन इसल जानती है नहीं आजयों नहीं पलत च्छाहिक करें हुए कर लेकिन थो नहीं हाँ इक़म्द फ्री करने के लेकिन तुम तो अच्छी तरह समझ सकती हो अगर कोई किसी के लिए कुछ करेगा तो उसके बदले में कुछ चाहेगा भी क्या मतलब है तुम्हारा? क्या चाहिए तुम्हे? अब इतनी अंजान मत बनू क्या तुम जानती नहीं कि एक खुबसूर जवान लड़की से एक जवान लड़का क्या चाहता है? शक्तव, शम नहीं आथी तुम्हें मुझस से ऐसी बाते करती हों तुम्हारे घर में मा बन नहीं है क्या? दोनों है लेकिन तुम्हारे जैसी खूबसूरत अपसरा मेरे घर में नहीं है देखो, वैसे भी इस बात का तुम्हारे और मेरे अलाव किसी को पता नहीं चलेगा लेपी, अबरता तो मुझे हाथ लगाने की कोशिश की मैंने बहुत बड़ी भूल की कि तुम जैसे कमिने इंसान पर भरोसा किया आज के बाद अगर मुझे से बात करने की कोशिश की तो अंजाम भयानक होगा पन्ना संजय बाबू आप पन्ना, वो लड़की कौन थी? कौन सी लड़की, जो अधियां से गई है अच्छा संजय बाबू, आप रूबी की बात कर रहा है संजय बाबू, उसको कुछ किताबे चाहिए थी मुझसे वो पूछने आए थी किताबे लेवरियर में है या नहीं मुझे बेवकूब बना रहा है संजय बाबू, बहला मैं आपको क्यों बेवकूब बनाऊगा इन में से किसी को पचानते हो अब एक कमीने मजभूर और परेशान लड़कियों की सिंदगी से खेलता है उन्हें प्लैकमिल करता है अरे संजय बाबू, मैंने क्या क्या अरे मैंने क्या क्या तु जानता है मैं कुछ नहीं जानता हूँ तु अच्छी तरह जानता है संजय मैं कुछ नहीं जानता हूँ जाद रखना हूँ अगर आज के बाद किसी लड़की की तरफांग उठा कर भी देखा तो इन नाक्रों को चिलकवों को खिला दूना समझे क्या रपना, तरी थोबड़े को क्या हो गया मालिक, संजय बाबुन आज मुझे बहुत मारा आपका बेटा होने कवज़े से मैंने उन पर हाथ न उठाया गंदी नारे के खिड़े? तरी ये आवकात? मेरे बेटे पर हाथ उठाने की बात तू मेरे सामने कर रहा है मेरे टुकड़ों परपलियों वाले कुत्ते अब ये आवकात भूल गया तू? मेरे बेटे पर हाथ ना उठाnew रहा है, अशान जी नहीं मुझे पर तू? कि बोल तो मारा मेरे बिटे ने मालिक एक एक लड़की को मैं पटा रहा था लेक्न राजी नहीं हुई उसने जाकर संजबापू को बता थिया मैंने तुझे पहले का था लड़की सोच समझ कर पटाना किसी ऐसी लड़की हाथ मत लगारा जो बगावत पर उतराए इन्हीं लड़कियों के कुछ तस्वीरे संजबागू के पास है क्या बगता है तू वह तस्वीरे तू मेरे सेफ पे थी वह संजबागू के से पहुंचे मुझे नहीं बारू कि मैं स्जेशन गोसा बालता हूं तो अपने काम पे लग जाए ठीक ज़ाए कि अच्छे पेटेश है कि मैं बहुत बिन से देख रहा हूं तुम कुछ खोए खोए से लगते हों मुझे से बात भी नहीं करते है क्या बात क्या है तवियत कुछ च्छीट नहीं लगते है डैट अरे मुझसे क्यो नहीं बोला तुम ने डॉक्टर अंकल से मिलने कोई कि मैंने सुनाए कि तुमने उस पन्ना को बहुत मारा पन्ना जैसे जलील इंसान को तो चांस से मार देना चाहिए डैट वो कॉलेज की भोली वाली लड़कियों के जिन्दगी बरबात कर रहा है किया बात कर ले ओं तुम बेटे वह कमिया इतनी गंदी हरकत कर सकता है मैं कली उसे नौकरे से निकाल दोगा आप तो उसे कल नौकरे से निकाल देंगे टैट लेकिन आज जो तस्वीरे मेरे पास उनके वारे में आपका क्या ख़याल है जो आपके गुदाम की से परामद हो इतनी गर्दी तस्वीर है अब मेरे से जी मेरी समझ भी यह नहीं आ रहा है कि तस्वीर मेरी से पहुंचे अब पुझे कर दो नहीं जरूर उसका बने की हरकत हुए क्या होता है कि मैं कुछ चीजे निकालने रखने के लिए चावी देता हूं और और मुझे याद आया वो कमि ना मुझे तुम्हारी नजरों में गिराना चाहता है उसी बात का बतला लिया है उसने पीछले मैंने उसके तनफ़ाने बढ़े ना इसलिए क्या होगा उसने पर तुम फिकर बद करो मैं उसके अच्छे तरसे ख़वर लूँगा तुम आराब करो यह तस्वीर मेरे पास र नहीं आएगा आएगा तो फिर अभी तक आया क्यों नहीं आ गया यूची तुम आगे तुम मुझे बताया क्यों नहीं हमारे बताने का अंदाजी कुछ और है मैं तो सिधा धाधा हूं क्यों लोग देते हैं गाली अरे ना जाने क्यों लोग मुझे कहते हैं मावाली मैं तो कुछ मांगू ना बस मांगू तोड़ा प्यार जब सिधा धाधा हूं क्यों लोग देते हैं गाली ना जाने क्यों लोग मुझे कहते हैं मावाली लोग मुझे कहते हैं गोलू सुरत पे तेरा ये नखरा अच्छा नहीं यरा लगता है गोलू सुरत प्यार अच्छा ये बस लगता है गिल में बसा के अपना बना के तुछ को रखूँगा मैं सब्स चुपा के तुछ को रखूँगा मैं सब्स चुपा के मैं तो तिधा तादा हो कूँ लोग में गाली अरे ना जाने कूँ लोग मुझे कहते हैं मवाली गुद मॉनिंग क्या सोच रहो पांडे सर मैं तो कुछ नहीं सोच रहा था तेजवादूर का है सर वो एक प्राइवेट काम मतलब अपनी गल्फ्रेंड से मिलने क्या है आए तो उस्काओ ड्यूटी के वक्ट ड्यूटी करें समझे है सर वो हमेश्या गलती करता है मुश्करा के शाप टूपरिट आज तो टिली क्या काम से है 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 हाँ पाट उड़ गया करेक कुछ नहीं मैं तो बिल्गुल ठीक हूँ मज थोड़ा सा हाथ में है तो फिर तुम लंगड़ा के काह चल रहते है अरे लंगड़ा का रिया था मैं तो लंगड़ा निकी एक तिंकर रहता कि लंगड़न लो विचारे चलते कैसे हैं ये दो कुछ चिकड़ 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 अच्छा तो यह बात है हाँ यह बात है अरे मेरी कपड़े ला के सो ना डेलो हाई रे मेरी लंडू बड़ी नम्कीन है कि सिख्यारी है बिलकुल कावारी है मैं एक बात बोलू हाँ हाँ बोलो तुम ना एक तुम सलमान खान लगते हो कोन मोटा अरे वही मोटा मेरा जोड़ी हवलदार अच्छा अच्छा मोटु हवलदार अरे थैज बोतु तुम्री दरोगाते तुम्री सुकायत ना कर दे तब ही चक्कर में फसाई रखते हूं अच्छा अब समझे बोतु समाज गया अब तुम जो, अई मेरी राली है, सुनो, अब चक्ति में, अगली पगार मिलेगी ने, तब तुम आने, जो आना, जो अरे रतना जी, आप यहाँ मुस्कुरागे, अरे दिल खो जाता है जहाँ, मशूख आती है बार-बार वहाँ, मैं समझ गया, आप विजे साफ से मिलने आई है न, नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, मैं बस यहाँ से गुज़ा रही थी, सोचा विजे साफ से मिलती चलूआ, बह वहाँ पर मिलेंगे, वहाँ पर उनकी माताजी भी मिलेंगी, उनका भी आशीरवाद लेलो मुस्कुरागे, नच खट लड़की रतना, हाई, तुम यहाँ, क्यों, मुझे यहाँ नहीं आना चाहिए था, हाँ, अगर चोड़ी पकड़े जाने का डर हो, तो कहों मैं चली जाती हूँ, अरे नहीं, चोड़ी वाली आशी तो कोई बात नहीं है, मा को तो एक दिन बता नहीं था, अच्छा हो, तुम आ गई आहाँ, यहां कोई शरायरत नहीं, नहीं तो मा चिकाएट कर दू अच्छा जी, अभी माह से मिली भी इनी और मा attain शिकाएट करने की धंकी देने लगी विजे, कॉन है, मा, आप से, हाप से कोई मिलने आई है, आओ नमस्ते माजी, नमस्ते बेटी, इसे जाने दो बेटी, तुम मुझसे मिलने आईयों, तुम मेरी महमान हो, क्या नाव है तुम्हारा? जी मैं रतना, मैं आरे कॉलेज में पढ़ती हूँ, मैं फाइनल यर में हूँ, और इसे निकम्मे को कब से जानती हूँ? जी, थोड़ी दिनों से, थोड़ी दिनों से, अब थोड़ी दिनों में इतना बड़ा फैसला कर लिया तमने, जी, फैसला, वो मैंने नहीं किया, इन्होंने किया, मैंने, मैंने फैसला किया, क्यों ये, क्या समझा दिया इसे, जी, शादी, शादी, कब करेगा ये तुस्से श क्योंकि अब मैं तुम्हें यहां से जाने नहीं डूंगी वीजय मुझे बहु पसंद रहे खुश रहो मैंने की जानकानी तो दारू की बोतल खोल डालो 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 प्यो आच्या प्योंकि अपमेश लिए अपमेश यह तो प्युवश यह इज़ यह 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 कर दो अ गभव अ कम आव खार फच्ट वह फ़ ा अ कम उखना कर दो पिल्स है कंभ वहsa हाई हाई अ झाल… जब ढुला जब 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 दब टा折 झाल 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 कि एल झाल कि पुछ झाल को कि अ श्काती कि आशाज पाल तो कि आशाज की तार्जा खबर आज टाजा खबर आदम खोड़ डायन एकितीस राशिकार आज की ता सबम्साइड ने कितीस राशिकार अजुड़ ताइम साफ इंडिया यह लो यह पैसे लो आज की ताजा खबर आदम खोड़ डाइन के तीसरा शिकार आज की ताजा खबर एक पर देना यह लिए कि अ कि अ कि अ कि अधिया तो फिर बात क्या है वजह क्या है तीन मर्डर हो गए आज तक तुस कातिल को पकड़ा देगा है अधिया लेकिन देखो विजय मुझे कोशिश नहीं कोशिश का रिजर्ट चाहिए कि अधिया पता भी तुम लोग किस नीद में सोये यार यहां पत्रगारों को आप पोजिशन वालों को जवाब देना मुश्किल हो गया है मेरे लिए कि अधिया अगर तुम्हें किसी भी तरह की जरूत हो तो बेजिजग के बोलो मैं मदद करने के लिए तयार हूं लेकिन किसी भी आलत में कातिल फॉरण गिरफतार हो जाना चाहिए इसके अलाओ मुझे और कुछ नहीं सुनना है मैं पूरी कोशिश करना सब्सक्राइए तुम दोनों ने आज तक ऐसा कोई काम नहीं किया कि सरकार तुम्हें खुश होकर इनाम दे लेकिन आज मैं तुम्हें एक गोल्डन चांस देता हूं गोल्डन चांस अगर तुम दोनों ने आदम खो डायन का पता लगा लिया तो सरकार तुम्हें इनाम भी देगी और तरक करते हैं चोवी स्गेंटे के अंदर आदम खोड डायन को आपके कदमों में पेश कर देंगे मुस्कुरा के मालिक पांच नमबर चार नमबर और तीन नमबर मरने वाले हमारे ही साथी थी हम पांच लोग थे और डायन में पांच नमबर बना रखे हैं तीन लोग तो मारे जा चुके हैं अब हम दो बच्ची है अब पता ही किसका नमबर सर से पहले लगेगा मालिक अब भी वर्त है आप किसी अच्छे तांत्रिक को मिलीजिए यह आपके पुलिस वाइस कुछ नहीं करेगी और तो थीक कहा रहा है तो थीक कहा रहा है थी तांत्रिक से मिलना बहुत ज़रूरी हो गया है यार यह पुलिस के सारी जिना कोई समझदारी की बात नहीं है किसे को जानता है तुमालिक जान अज segundo रिखन gefार calculate है उड़ी किसे को कान उ-कान खबर नहीं होगी छातुर जा जिए औंठो बाबा लखेंद्रिनाथ की जय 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 अलाख निरंजन अरे इस घर में पहुत खत्रा मट्रा रहा है अरे तु तो बहुत गड़ा पापी है तेरा पश्णा असंभव हो है महाराज आप तो अंतर याली है आप तो सब कुछ जानते हैं महाराज ऐसी चोटी मोटी भूटों सबसे हो जाती है यह मेरे अन्न दाता है आप इनको बचा लेजिए ना पचा लूँगा इसके जान पचा लूँगा पर तुझे अपने जान के किमत देने पड़ेगी महाराज क्या मैं देदूंगा मुझे मालूम है तुझ पचा सब्सक्राइब देगा मुझे पचा सब्सक्राइब नहीं खाली दस अजार चाहिए आप जो बोलेगे वो देने के लिए तैयार बस आप मेरा काम कर देजे अगर आपको एड़्वांस में चेक देदूं आपको अपना कम सुरकी जे अधा हम यहलो महाराज पर अभाट कि अधिये आपको बांद ले तेरी सारी परिशानियां दूर हो जाएंगी कोई मुसिमत नहीं आएगी अलख निरंजन अलख निरंजन अलख निरंजन आजा आपको बताना होगा किसे प्यार करती है और किसको मुझे अलख निरंजन पेटा मैं अले जाथा कर रहा हूं और इसका अच्छी तुम लें साथ को का है तु मैं लुटी टुम लुटा गाज है अद्डी आजा करने हैं अभै यह यह उलू का पठा गाज है आट अब का उसको रागे कर दो जब जाज कर दो कर दो अगाल कर दो कर दो कर दो कर दो, आपर थाँ, कर दो telling我े, कि दो कि दोangi भातना कि दो कि दो आफ ऑ ही street कि दो कि में तो कि दो गो कि आफ रसrane आते है, कि दो कर दो कि दो कि दो कि दो कि दोगानод गया झालने लुटाइब टूराई है लुटता है नहीं। शूलान ष॥ली झाला वालygen हे संधु का प्षप में हता है। हैन् वाल आगा है Graham कर दो अगर आप से कोई भूल हुई हो तो आप मुझे बता दीजे मैं आपकी सुरक्षा के पूरी व्यवस्ता कर दूँँंगा डैक तो कैसी बात कर रहा है बिटा तो अपने बाप को शकी नजर से देख रहा है शकी बात नही है डैक मैं तो उस सचाई को देख रहा हूं जो दुनिया के नजर में आ रही है आपके चार दोस्त जो उस डाइन के हाथों मारे जा चुके हैं और शायद अब आपकी जान को खत्रा है डैड देखो बड़ा तुम मेरी जान के फिकर मत करो मुझे कोई खत्रा नहीं कि अब डैड मैं आपको बताना तो नहीं चाहता था मगर आज बताने पर मजबूर हूं कॉलेज की जिन लड़कियों के जिनकी परभाद हुई है उनमें से एक आपकी बहुड़ीती किरण जो अब मर चुकी है कि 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 अब आप अब अब आप कि अब इक नमबर बचा है कि यह माथू और अब बचाना है और आड़म को डैन को पकड़ना है है तो मातू फेर कड़ी नज़र अथि पढ़ेगा कि यही एक रास्ता है कि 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 अ कर दोड़्ाद के डिलाद का तोड़ाद करना टार कार तॉल जुलाद कर दूल से ने वो कि अच्छुर जुलाद टॉला मैं है। ऐ जालिम खेर मना तू अपनी सासं की ऐ जालिम खेर मना तू अपनी सासं की अब मोज मेर मंचे ने तेरी राहों की अब किसी को न छोड़ूँगी चाहे वो कुछ भी कर ले अब जो बस इंसान होगा चाहे दंपि त्रा महले संगी संगी युवद्ध है संगी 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 युवर्षा कोड़िया है संगी क translator कर राज्र कर राज्र कर राज्र कर राम कर नज कर एंची कर नज कर एंची कर र Similar कर गो झार सकत कर आफецल कर लड को यण कर ला कर आदे कर आब और धा कर अ झार सकते मिवाद सार, कर जा झार सकते शौतunn कर ते सकते एंच Application एड़ी! अपरदर अपनी जिखापर ख़ई गाओ लगाओ वर्मादा कोली उसे ख़ली कर दिया है कि तुम्हारे बदम से बहतावा खूल यह थाबिद करता है कि तुम भूत प्रेड नहीं हो लेकि इंसान हो अब तुम बताओ कि तुम कौन हो तुम मताओ तुम में तुम में ऐसा क्यों किया क्यों आदम खोड हैंबर का इतने लोगा खून का डाला तुमने क्यों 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 विजे मैं किरन देदी की मौत के अगम में डूबी हुई थी कि एक दिन लखोर जिंगया ने मुझे बताया हां आगे है जा क्येक्त रपंपर्ण रूपर्ण है उसके बाँ जाए अथ हैंगा है अच्छी बाँ किस की बाँ कि जाए आपके साथ बहुत तुम आए अजरे लेंगे इंगे जाए प्ले अजरे जाए वटेश ने आफ से इसस्टीया पार्ची लेंगे तूले जाए कमीनो, तुम ये मत समझना कि मैं शर्म के मारे घर बैठ जाओंगी मैं, मैं इसी हालत में पुलिस टेशन जाओंगी और तुम सब की असलियत पुरी दुनिया वालों को बताओंगी अच्छा क्यों, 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 क्यों अरे मातुर साब, ये लड़की अपनी जबान खोलने, पुलिस टेशन जाओंगी क्यों, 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 क्यों इस तो आसान बात है, इसकी जबान हमेचे लिए बन कर दो ठीक है, जैसे आपका है क्यों, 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 क्यों गल्राओं अच्छी जबान, इसकी बन दो रोड पेस के बाड़ी फेक दो, एक्सिटेंट का किस बना जो, खतम है बाद अजर जाब बेफिक रही है, ऐसी गाड़ी चड़ाओंगा कि मावला एक्सिटेंट तरही लागेगा और उन सारी तस्वीरों को देखने के बाद मैंने कसम खाई कि मेरी बहन को मारने वाले गुनेगारों को मैं सजा अपने हाथों से दूगी और विजे, मैं बहुत खुश हूँ कि आज मैं अपने इंतकाम में काम्याब हो गई विजे, आज मेरा इंतकाम पूरा हो गया मैं अपने आपको कानून के हवाले करने को तयार हूँ तत्ना, कानून के मैं तुमारे लिए रहम की तरखास करूँगा मैं तो सिधा दादा हूँ क्यों लोग देते हैं गाली अरे ना जाने क्यों लोग मुझे कहते हैं मावाली मैं तो कुछ मांगू ना बस मांगू तोड़ा प्यार मैं तो कुछ मांगू ना बस मांगू तोड़ा प्यार जो तुझे देखा मेरा दिल है भीका रखे मैं तो पिधा दादा हूँ को लोग देते हैं गाली ना जाने को लोग मुझे कहते हैं मावाले तक भूली सुरत पे तेरा ये नखरा अच्छा नहीं यारा लगता है तुझको लगा लूपी में अपने अच्छा ये ही बस लगता है हुआ हुआ है